हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं हूं Amit sir, आप हो Dinesh sir smart study YouTube channel पर, जहां पर मिलता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक का maths, each and every question practice set wise और ग्रेट एक्सप्लेनेशन के साथ एकदम इजी वे में। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज मैं करने वाला हूँ क्लास नाइन का ज्योमेट्री। बहुत दिन से नहीं हो पा रहा था, इसलिए आज मैंने क्लास नाइन का ज्योमेट्री चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करने का सोचा है, क्वाड्रिलेटरल, जिसमें मैं आपको बहुत ईजी तरीके से सम्स बताऊंगा। बहुत सारे सो लोग इसके सम्स देख के पता नहीं क्यों डर जाते हैं और बोलते हैं कि सर ये बहुत लेंदी है, ये बहुत डिफिकल्ट है, इसमें कैसे करना है, ज्योमेट्री डिफिकल्ट है मेरे लिए। No need to worry, Amit sir का कभी वीडियो देखो यार, कभी सम्स वगैरह देखो कैसे करते हैं, आपको ज्योमेट्री ईजी ना लगने लगे तो कहना। तो चलिए देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। ओके, जो भी रिक्वायरमेंट होगा ओके वो मैं आपको ऑन the spot बता दूंगा सम्स करने के टाइम पे। फिलहाल ये प्रैक्टिस सेट पूरा पैरेललोग्राम पे है, तो कुछ बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ, सिर्फ आपके दिमाग में होनी चाहिए, आपके जहन में होनी चाहिए। ओके, पहली बात, पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड और अपोजिट एंगल कॉन्ग्रुएंट होता है, मतलब चार एंगल होते हैं बराबर। और जैसे कि मैं इसमें एक डायग्राम के रिक्वायरमेंट है डब्ल्यू एक्स वाई जेड, ये मैं ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, तो आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिल जाएगी। ये मैं पेन रफ डायग्राम बना रहा हूँ। आप कभी भी डायग्राम बनाने के लिए जो है स्केल और पेंसिल का यूज करें। तो अपोजिट साइड और अपोजिट एंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं पैरेललोग्राम में। ये मेरी प्रॉपर्टी बतानी है, ये आपको सिर्फ दिमाग में होना चाहिए, इसको कुछ रट्टा विट्टा मारने की जरूरत नहीं है, एकदम सिंपल है। तो अपोजिट साइड डब्ल्यू एक्स और जेड वाई ये दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे, डब्ल्यू जेड और एक्स वाई ये कॉन्ग्रुएंट होंगे। जब एंगल की बात करें डब्ल्यू और वाई कॉन्ग्रुएंट होंगे और एक्स और जेड कॉन्ग्रुएंट होंगे। ये एक प्रॉपर्टी है। दूसरी प्रॉपर्टी, अपोजिट साइड पैरेलल भी होते हैं, मतलब डब्ल्यू जेड एक्स वाई को पैरेलल है, डब्ल्यू एक्स जेड वाई को पैरेलल है। और उसकी बात, दूसरी बात कि sum of all angle 360 होता है तो सब क्वाड्रिलेटरल में फॉलो होता है। इसके जो डायगोनल्स होंगे, इसके डायगोनल अभी पता नहीं इस क्वेश्चन में मुझे यूज है कि नहीं डायगोनल, फिर भी मैं ड्रॉ कर देता हूँ सिर्फ आपको बताने के लिए कि ये डायगोनल है। I think use है डायगोनल का, हाँ डायगोनल का यूज है। तो डायगोनल जब भी हम लोग ड्रॉ करेंगे या पैरेललोग्राम में कोई भी डायगोनल होता है तो वो एक दूसरे को काट के आता है, वो भी इक्वल एंड इक्वल पार्ट्स में, वो भी इक्वल पार्ट्स में वो एक दूसरे को कट करके जाता है। Okay, that's a point you have to remember. तो ये मैंने दो कुछ बातें बताई, opposite side opposite angle congruent, all sides sum is 360, और डायगोनल कभी भी कट करते तो इक्वल एंड अपोजिट में कट करते। ये बातें सिर्फ आपको पता नहीं चाहिए इस प्रैक्टिस सेट के लिए, ये कंप्लीट प्रैक्टिस सेट के लिए। ओके, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी, यही तीन प्रॉपर्टीज है पैरेललोग्राम की। चलिए सम्स के ऊपर जाते हैं। सम्स क्या बोलता है, याद रखो, ज्योमेट्री को इजी करने का एक ही सिंपल रूल है, क्वेश्चन पढ़ो, डायग्राम बनाओ, जो भी क्वेश्चन में समझ में आता है डायग्राम में छाप दो, बस। बाकी आगे क्या करना है ये सब आपको डायग्राम बताएगा, मेरी बातों को याद रखिएगा। चलिए, diagram of parallelogram W X Y Z intersect each other at point O. तो मैंने ऑलरेडी बना दिया कि डब्ल्यू वाई, पहले तो एक पैरेललोग्राम बनाएंगे, उसका नाम देंगे W X Y Z. Okay, और फिर देखिए नाम भी सीक्वेंस में देना है, यहाँ पर क्या बोला डब्ल्यू एक्स वाई जेड, तो ये W X Y Z sequence में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि डब्ल्यू एक्स फिर वाई जेड, ऐसा नहीं होता है, प्रॉपर सीक्वेंस। पॉइंट ओ पे इंटरसेक्ट होगा, मतलब दो डायगोनल हम लोग ज्वाइन करेंगे वो पॉइंट ओ पे कट कर रहा है। फिर क्या बोल रहा है X Y Z one thirty five है, तो एक्स वाई जेड ये वाला एंगल जो है वन थर्टी फाइव हो जाएगा। ओके, मैं दूसरे कलर का यूज़ करता हूँ तो बेटर होगा। ये वाला एंगल, ये एंगल जो होगा ये वन थर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। फिर क्या बोल रहा है वो, what is the measure of X W Z, X W Z ये निकालना है आपको। यहाँ तो लिखेंगे ही और यहाँ पर भी आप लिख देंगे। टू फाइंड में क्या क्या लिखना है। कभी कभी क्या होता है हम सॉल्व करने के दौरान क्वेश्चन में दो तीन बातें पूछी होती है, हम एक ही फाइंड आउट करके दूसरे क्वेश्चन पे चले जाते, तो वो नहीं होना चाहिए, इसके लिए टू फाइंड लिखा जाता है। तो हमें क्या क्या फाइंड आउट करना है, पहले बात मैंने पता किया कि डब्लू एंगल डब्लू निकालना है हम लोग को। देखिए आप डब्लू एंगल बोलिए या एक्स डब्लू जेड बोलिए, एक ही बात होती है। चाहिए तो मैं पूरा लिख देता हूँ। एक्स डब्ल्यू जेड आपको फाइंड आउट करना है। दूसरा वो क्या पूछ रहा है कि भाई वाई जेड डब्ल्यू भी फाइंड आउट करो, वाई जेड डब्ल्यू भी फाइंड आउट करो, मतलब कौन सा वाला, वाई जेड डब्ल्यू, ये वाला, ये वाला भी आपको फाइंड आउट करना है। ओके, और क्या बोल रहा है, और क्या फाइंड आउट करना है, ओ वाई फाइव सेंटीमीटर दिया है, तो ओ वाई मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये फाइव है। ओके, ये जो मैंने ब्लू कलर से ड्रॉ किया है आपको उतना ड्रॉ करना है, फिर आपको जो भी है पेंसिल से आप ये मार्क कर सकते हो। ओके, बट खिचड़ी ना बने, ये इसका जरा ख्याल ख्याल रखना, नीट एंड क्लीन होना चाहिए। तो ये ओ आई फाइव वो मैंने लिख दिया। डब्ल्यू आई फाइंड आउट करना है, डब्ल्यू आई मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कितना है ये फाइंड आउट करना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि डब्ल्यू आई का लेंथ निकालना है। ओके, देखा मैंने क्या किया, मैंने अभी तक कुछ अपना दिमाग लगाया नहीं, डायग्राम में जो बोला था पैरेललोग्राम उनको चाहिए था, पैरेललोग्राम मैंने ड्रॉ किया, उनका ही नाम दिया हूँ, उन्होंने जो जो बोला है क्वेश्चन में वो सब मैंने क्वेश्चन में पुट किया है। क्या फाइंड आउट करना है सिर्फ इतने के, यहाँ तो कुछ दिमाग लगाना नहीं, यहाँ तक कोई भी कर सकता है, मतलब फिफ्थ स्टैंडर्ड का भी बच्चा रहेगा वो भी इतना देख के तो बना ही सकता है। तो यही करना है बस आपको। इसके आगे क्या करना है सर, इसके आगे डायग्राम आपको बताया कि क्या करना है। ओके, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पर सॉल्यूशन लिख दो। सॉल्यूशन का मतलब आप सॉल्व करने जा रहे हो। पहला लाइन आपको लिखना है कि भाई ये जो आकृति है, ये जो डायग्राम है, ये जो क्वाड्रिलेटरल है, ये सबका मीनिंग एक ही होता है, वो क्या है वो लिख दो, इज अ पैरेललोग्राम। ऐसा क्यों करना है सर कि जब भी जब भी आप रीजन में कुछ लिखोगे तो वो किसके रिस्पेक्ट में ये मालूम पड़ेगा, तो वो इसके रिस्पेक्ट में है, पैरेललोग्राम के रिस्पेक्ट में। जो भी आप रीजन दे रहे हो, प्रॉपर्टीज दे रहे हो, वो पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है, ऐसा ये बताएगा। कौन बताएगा? ये एक लाइन, समझ रहे हो इस एक लाइन का पावर कितना है। ये पैरेललोग्राम हो गया। अब वो क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है कि भाई फाइंड आउट करो, तुमको दे दिया जो करना है करो। अब मैं दिमाग लगाता हूँ, आइए डायग्राम में देखिए जरा ध्यान से। ये जो है 135 है, अभी सर ने तीन प्रॉपर्टी बताई थी, याद है कि नहीं, भूल गए? अपोजिट एंगल ना कॉन्ग्रेंट, तो ये 135 तो ये अपोजिट ये रहा, इसका भी 135 हो जाएगा, करेक्ट। तो पहला वाला फाइंड आउट हो गया। दूसरा वाला ये, तो एक और बात याद रखनी है पैरेललोग्राम में कि जो आजू बाजू वाले एंगल होते हैं वो 180 डिग्री होते हैं। क्या बोला मैंने? आजू बाजू वाले, आप और आपके पड़ोसी, आजू बाजू वाले 180 डिग्री होते हैं। It's called as a adjacent angle is supplementary. Adjacent मतलब आजू बाजू वाले, सप्लीमेंट्री मतलब 180। मतलब आप इसको इसको पकड़ो तो भी 180 होगा, आप इसको इसको पकड़ो तो भी 180 होगा। ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं कि नहीं ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है, नहीं, मैं जो बोल रहा हूँ वो कहीं पर भी लागू होगा। एडजेसेंट एंगल आर 180 मतलब इसके बाजू वाला कौन है ये, तो इन दोनों की जोड़ी अगर करोगे तो 180 आएगा, इन दोनों की जोड़ी करोगे तो भी 180 आएगा। सर ये क्यों बता रहे हो, इसका काम ही नहीं है, अगर कोई अगले क्वेश्चन में काम आए इसके लिए, आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ। तो ये 180 है तो इसको जोड़ के 180 से माइनस करो तो ये मालूम मिल जाएगा। चलो ये भी हो गया। सर तीसरा ये क्या बोल रहा है, ये ये जो है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, वो वाई फाइव है तो ये पूरा कैसे फाइंड आउट करेगा? तो मैंने क्या बताया था, डायगोनल कभी भी दूसरे डायगोनल को इक्वल पार्ट में कट करते हैं। मतलब अगर ये एक्स जेड इस डायगोनल को कट कर रहा है तो ये इसने दो इक्वल पार्ट किए हुए हैं, तो अगर ये फाइव है तो ये भी तो फाइव होगा ना, वो भी तो फाइव होगा, करेक्ट करेक्ट सर। तो ये फाइव प्लस फाइव कर तो टेन, तो डब्ल्यू आई कितना हो गया टेन। क्या कितना निकालना था, डब्ल्यू आई कितना आया टेन, तो ये भी निकल गया, ये भी निकल गया, ये भी निकल गया। समझ में आया आपको? That is the power of diagram, that is the power of diagram in geometry. Okay, बस अब इसी चीज को आपको फॉलो करना है और अपने ओन लैंग्वेज में लिखना है। आप ऐसे कैसे लिखते हो वैसे एकदम अपने ओन लैंग्वेज में लिखना है, दैट्स ऑल। देखिए अपना ओन लैंग्वेज में पहला मैं इसको फॉलो करूंगा। तो भाई मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला था, मैंने डायग्राम में डिस्कस करने के टाइम पे ये बोला था कि angle X Y X Y Z जो है वो इक्वल है, किसके इक्वल है, एक्स डब्ल्यू जेड के, और उनकी वैल्यू जो है, एक मिनट ना गाइस, एक मिनट, कभी कभी क्या होता है मालूम है कि घाई घाई में मैं जो लिखता हूँ ना, डॉक्टर वाली राइटिंग आने लगती है। वैसे मैं मैथ्स टीचर हूँ बट कभी कभी डॉक्टर बन जाता हूँ। तो X W Z, okay, X W Z, और ये एंगल 135 होगा। यही हम लोगों ने डायग्राम में डिस्कस किया था ना कि भाई वो एंगल वो एंगल जो है इक्वल होगा, सेम सेम होंगे, और उनकी डिग्री इसकी 135 तो इसकी भी 135 होगी। बस लिख दिया मैंने, और क्या, बस यहां पर आपको एक रीजन चिपकाना है। रीजन हमने क्या बोला था वही आपको लिखना है, अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट। ओके, अब यहां पर देखिए, यहां पर मैंने नहीं लिखा है कि भाई ये किसका अपोजिट एंगल है, क्यों है, क्योंकि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिख दिया ना भाई ये पैरेललोग्राम है, तो जो वो भी मैं यहाँ पर रीजन दूंगा सब पैरेललोग्राम के रिस्पेक्ट में होगा। अदरवाइज यहाँ पर आपको फुल रीजन लिखना पड़ता कि opposite angle of parallelograms are congruent and equal, like that, वैसा भी आप कर सकते हो। तो ये फाइंड आउट हो गया, ये फाइंड आउट हो गया भाई। टारगेट वन खत्म। वो लेवल होता है ना गेम में, level one complete, level two, level one complete, level two की तरफ बढ़ेंगे, वाई जेड डब्ल्यू। तो इसके लिए मैंने क्या बताया था आपको कि भाई ये दोनों जो आजू बाजू वाले पड़ोसी हैं ये टोटल 180 आएंगे, कोई बात नहीं। जो मैंने बोला एक एक वर्ड सेम डायलॉग के साथ यहां पर मैं लिख दूंगा, एक्स वाई जेड प्लस, यही बोला था ना मैंने कि ये पड़ोसी को जोड़ दो, एक्स वाई जेड और वाई जेड डब्ल्यू को जोड़ दो और इनकी वैल्यू 180 आएगी। यही मैंने बोला था, यही मैंने बोला था, यही मैंने लिखा है। बस एक रीजन चिपकाना है आपको। रीजन क्या चिपकाना है? Adjacent, adjacent angles are supplementary. Supplementary का मतलब क्या? सप्लीमेंट्री का मतलब 180 डिग्री। ओके, चिपका दिया। अगेन इसमें मैंने ये नहीं लिखा कि पैरेललोग्राम का अपोजिट एंगल है वगैरह वगैरह, क्यों? क्योंकि ये, ये एक लाइन मैंने लिख दिया है, वही सबके लिए लागू होएगी। Okay, that's the power of that one line. So लिख दिया मैंने, तो भाई अब सॉल्व करो। एक्स वाई जेड कितना है? एक्स वाई जेड है 135, 135 प्लस वाई जेड वैल्यू, यही तो निकालना है ना भाई, जो निकालना है उसको वैसे रहने दो। ये 180 डिग्री है, जिसको निकालना रहता है उसको कोपचे में लेके आते हैं, अकेले में पूछते हैं भाई तेरा सीक्रेट क्या है बता। तो जब वो अकेला रहेगा तो सब शेयर कर देगा, तो ये इधर प्लस है, उधर क्या तो माइनस हो गया, 180 माइनस 135। जब माइनस करेंगे तो बहुत सिंपल है, 10 में 5 गया 5, इधर 8 का वो उसने 1 दे दिया था उसको लोन पे, इधर बचा 7, 7 में 3 गया 4, 1 में 1 गया 0, 45 डिग्री, 45 नहीं रे भाई 45। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब बात को जरा सा ध्यान दीजिएगा आप, क्या ध्यान देना है आपको कि कि कहीं पर भी मैं अलग कुछ करके आपको बता रहा हूं, अलग आपको बता रहा हूं क्या नहीं, जो मैंने डायग्राम में डिस्कस किया था वही मैं पूरा फॉलो कर रहा हूं। और डायग्राम भी में मैं कुछ अलग रॉकेट साइंस लगाया गया नहीं, सब सिंपल सिंपल बेसिक जो आपने आपको आता है वही बेसिक चीजें लगाई थी। तो डायग्राम आपको गाइड करता है सॉल्व करने के टाइम पे। तो level one complete, level two complete, level three बोलता है डब्ल्यू आई निकाल दो। डब्ल्यू आई में हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था? डब्ल्यू आई में हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि जो लेंथ ओ आई है और लेंथ ओ डब्ल्यू है वो सेम है भाई, सेम है। ओके, और क्या डिस्कस किया था? अरे दोनों को ऐड करो ना, दोनों को ऐड करो, आपको आंसर मिलेगा, आपको आंसर मिलेगा। आपको आंसर क्या चाहिए? आपको आंसर चाहिए लेंथ ऑफ डब्ल्यू आई ना, तो मिलेगा, ऐड करो। तो अब दोनों का रीजन देना पड़ेगा। पहला रीजन, यहां पर एक रीजन हम लोग देंगे कि डायगोनल्स ऑफ पैरेललोग्राम, बहुत लंबा है ना ये पैरेललोग्राम, लिखने में थोड़ा कंटाला आता है ना। Intersect, intersect each other इक्वली, इक्वली, इक्वली का मतलब समझते हो, इक्वल पार्ट में। तो ये भाई हो गया। अब ये बोल रहा है ऐड कर रहे तो इसका रीजन क्या होगा, इसका रीजन ये होगा कि जो वाई ओ डब्ल्यू है, मतलब डब्ल्यू है, ओ है, वाई है, ये तीनों एक ही थाली के चट्टे पट्टे, मतलब एक ही लाइन में आते हैं। देखो डब्ल्यू ओ वाई एक ही लाइन में आते हैं, that's called as a collinear, that's called as a collinear. तो ये भी हो गया। तो सारे रीजन मैंने दे दिए, स्टेप लिख दिए, स्टेप में कहाँ से फॉलो कर रहा हूँ, डायग्राम में जो पता था बस वही। फिर देखो, फिर क्या देखो, फिर बताओ ना भाई तुम, ओ आई कितना है, फाइव है, ओ आई और ओ डब्ल्यू सेम है, तो ये फाइव तो ये भी फाइव ना, हाँ तो लिखेगा कौन, लिखेगा कौन, लिख दिया ना भाई, ओ वाई फाइव, ओ डब्ल्यू अभी तो पता है फाइव, तो लेंथ वाई डब्ल्यू कितना हो गया, वाई डब्ल्यू बोलो डब्ल्यू वाई बोलो, एक ही बात होती है। एग्जाम में क्या पूछा है, डब्ल्यू वाई, तो डब्ल्यू वाई लिखने का। ओके भाई क्या हो गया भाई तेरे को, रुक जा। तो length of Y W is, या डब्ल्यू वाई जो भी है वो कितना हो जाएगा, फाइव प्लस फाइव टेन, तो खत्म ना, third level complete, third level also complete. यहाँ पर सेंटीमीटर दिया गया, सेंटीमीटर दिया तो सेंटीमीटर लगा, तो नहीं दिया रहेगा तो छोड़ देने का, यूनिट लिख देने का, बस हो गया ना। तो अब मुझे बताओ कि कौन सा स्टेप मैंने डायग्राम के एक्स्ट्रा मैंने किया था, जो मैंने डायग्राम में डिस्कस किया वही सब हम लोगों ने किया है स्टेप वाइज मैनर में। लेवल वन ये निकाला, लेवल टू में इधर निकाला, ओके मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप लिखते जाओ, पॉज करके भी लिख सकते हो। लेवल थ्री तो खत्म ना भाई, खत्म। इसी तरह से आपको ज्योमेट्री करना है, it's like a game, it's like a essay, आपका लाइन, आपका स्टोरी, सब कुछ आपका रहेगा, बट डायग्राम आप एक बार प्रॉपरली बना लो। तो लेवल वन, मतलब लेवल वन तो कब क्वेश्चन वन कंप्लीट हुआ, सॉरी, तो क्वेश्चन टू, तो मैं भी हमेशा ज्योमेट्री को लेवल के अंदर लेता हूँ, बड़ा मजा आता है सॉल्व करने में, एकदम इंटरेस्टिंग लगता है गेम के ऐसा। तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। तो जैसा अमित सर ने बोला था, मैंने बोला था, नहीं अमित सर पता है ना आपको, ओके। तो भाई एक डायग्राम बनाना है, नाम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देना है, ए बी सी डी, वो भी सीक्वेंस में, सीक्वेंस तोड़ना नहीं है। फिर क्या बोल रहा है वो, एंगल है थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व होगा, तो एंगल ये रहा three x plus twelve degree होगी। बी बोल रहा है two x minus thirty two होगा, two x minus thirty two होगा। याद रखो डायग्राम में पावर होती है, डायग्राम आपको सब कुछ बताएगा। Find the value of x, अभी एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो मैं यहाँ पर क्या बोला था मैंने कि हर एक क्वेश्चन को लेवल्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। पहला लेवल है भाई एक्स का वैल्यू निकालना है, दूसरा क्या बोला find the measure of angle C and D, angle C का वैल्यू निकालना है, सेकंड एंगल डी का वैल्यू निकालना है। ओके ठीक है ना भाई, चलो ठीक है। अब क्वेश्चन में पहले डिस्कस करो, किसके साथ, खुद के साथ, दोस्त के साथ नहीं। एग्जाम में दोस्त के साथ कैसे डिस्कस करोगे कि वैल्यू कैसे आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या बोला था, मैंने ये बोला था कि जो आजू बाजू वाले एंगल होते हैं वो 180 होते हैं। मतलब अगर मैं इसको और इसको ऐड करूं तो आंसर इज 180, ये that is no, that's you know, मैं भी ना जानता हूँ। तो जब ये ऐड करके इक्वल टू 180 करोगे एक्स का वैल्यू आ जाएगा।
एक्स का वैल्यू आ गया। अब जब x का वैल्यू आ गया, लेवल वन कंप्लीट, x का वैल्यू इसमें और इसमें डाल दो तो a और b का एंगल आ जाएगा, करेक्ट, a और b का एंगल आ गया। अब जब a और b का एंगल आ गया तो आपको पता है ना क्या कि opposite angle are congruent, opposite angle are congruent, तो a की जो वैल्यू होगी c की भी वही वैल्यू होगी, जो b की वैल्यू होगी वही d की वैल्यू होगी, अपोजिट एंगल आर कॉन्ग्रेंट। तो भाई c कंप्लीट d कंप्लीट, देखा देखा कि नहीं आपने, डायग्राम में ही पूरा आंसर आ गया। इनफैक्ट मैं आपको मुंह से आंसर भी बता सकता हूँ, बट थोड़ा मेहनत करते हैं, सॉल्व करते हैं, सॉल्व करना है हम लोगों को। ओके, आपको मैं पूरा सॉल्व करके दिखाऊंगा, डोंट वरी। बोलोगे सर क्या नहीं तो ओरली बता के छोड़ रहे हो क्या? तो सॉल्यूशन, पहला लाइन क्या लिखना चाहिए, पहला लाइन लिखना चाहिए कि भाई ये क्वाड्रिलेटरल कौन सा है, ये क्वाड्रिलेटरल कौन सा है, तो ये क्वाड्रिलेटरल है पैरेललोग्राम। वाई? बिकॉज जो भी हम लोग रीजन लिखेंगे ये इसके रिस्पेक्ट में होगा, वो विथ रिस्पेक्ट टू दिस होगा। पहला लेवल मैंने क्या बोला था, पहला लेवल क्या करना है भाई, एंगल ए और एंगल बी को ऐड करो, angle A plus angle B is equal to 180। किसने बोला? अमित सर ने। नहीं मैंने नहीं बोला, डायग्राम ने बोला रे भाई, ये दोनों को ऐड करोगे तो 180 होगा। क्यों क्यों? रीजन लिखना पड़ेगा ना आपको, एडजेसेंट एंगल, क्या रीजन लिखना है, adjacent angles are supplementary. Supplement लेते हो वाला क्या? नहीं, सप्लीमेंट्री का मतलब 180 डिग्री। तो लिख दो ना एंगल ए कितना है, लिखो थ्री एक्स प्लस कितना है भाई ट्वेल्व है, प्लस एंगल बी कितना है two x minus thirty two is equal to कितना वन एटी। समझ में आया मैंने क्या किया, ए और बी का वैल्यू डाला है भाई, तू रुक जा भाई, स्लो स्लो मोशन में करते हैं, अभी लेवल वन कंप्लीट करना है फटाफट। तो x का x के साथ ऐड करो तो two three x plus two x five x. आप देखो twelve plus thirty two, twelve plus thirty two कर दोगे क्या डायरेक्ट? नहीं भाई, दिमाग खोल के करो। ये माइनस है, ये माइनस है, ये प्लस है, तो माइनस होगा पहली बात। दूसरी बात, दोनों में जो बड़ा होगा उसका साइन फॉलो करना पड़ेगा। बड़ा कौन है, ट्वेल्व माइनस ये बड़ा है, तो यहाँ पर प्लस कैसे आया, यहाँ पर प्लस कैसे आया, यहाँ पर माइनस आएगा, बड़े नंबर का साइन। अब थर्टी टू में ट्वेल्व माइनस करो कितना आएगा, twenty. Okay, next step, next step भाई सिंपल है, ये माइनस ट्वेंटी है, उधर क्या तो प्लस ट्वेंटी और यहाँ पर टू हंड्रेड हो जाएगा। ऐसा डायरेक्ट स्टेप आप उड़ा सकते हो। वन एटी था, ये माइनस ट्वेंटी इधर मैं लिख दूँ क्या भाई, तो कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, बोलेंगे सर ये स्टेप के बाद ये स्टेप कहाँ से आया, कहाँ से उड़ा उड़ा के ला रहे हो। यहाँ पर एक स्टेप मैंने लिख दिया वन, इसके बाद वो आया, इसके बाद ये आया, तो माइनस ट्वेंटी तो प्लस ट्वेंटी हो गया, यहाँ पर क्या वन टू हंड्रेड और एक्स को टू हंड्रेड बाय फाइव हो जाएगा। जब इसको आप तोड़ोगे, तोड़ोगे मतलब रफ में यहाँ पर दिखाता हूँ मैं आपको, तोड़ते कैसे, तोड़ते कैसे, हड्डी तोड़ रहे या नहीं रे बाबा, कट कर रहे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, जीरो, तो यहाँ पर आंसर आया फोर्टी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, एक्स की वैल्यू कितनी आई, फोर्टी डिग्री। तो दैट्स योर लेवल वन. ओके, बराबर है ना।
हाँ बराबर है। So level one complete, level two and three. Level two and three के वाले मैंने क्या बोला था कि x का वैल्यू आप ए बी में डाल दोगे, ए बी मालूम पड़ जाएगा। फिर ए और बी क्या होता है, उसके अपोजिट एंगल्स ले लो साथ में, तो उसकी वैल्यू मालूम पड़ जाएगी। तो ए और बी कहाँ पर है, ये रहा ए और B. Angle angle colour change, level two चालू है ना। Angle A is what, three x plus twelve, तो three multiply by forty plus twelve, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर्टी कितना हो जाएगा, one twenty, one twenty plus twelve one thirty two, समझ में आया। फिर एंगल बी, एंगल बी कितना है, two x minus thirty two, तो two into forty minus thirty two, तो two into forty is what, eighty, eighty minus thirty two, eighty minus thirty two कितना आएगा, फोर्टी एट। माइनस करके आप चेक कर सकते हो रफ में, हाँ ऐसे eighty minus thirty two, ten में टू गया एट, सेवन में थ्री गया फोर, करेक्ट है फोर्टी एट। अब मैंने क्या बताया था कि एंगल ए जो होगा वो एंगल सी के इक्वल होगा और एंगल बी जो होगा वो एंगल डी के इक्वल होगा। कैसे भाई, कैसे? ऐसे अपने मन से, अपने मन से नहीं रे बाबा। ए सी से इक्वल होगा, बी डी से होगा, बिकॉज ये अपोजिट एंगल है। क्या है ये? अपोजिट एंगल। तो यहाँ पर रीजन में क्या लिखोगे, अपोजिट एंगल्स। जो हम डिस्कस कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, लिख रहे हैं, वही तो मैं रीजन में भी लिख रहा हूँ ना, कुछ अलग से लिख रहा हूँ क्या? नहीं, मैंने कुछ बोला रट्टा मार के रखो, नहीं। Opposite angle of parallelogram are congruent, या आप कॉन्ग्रेंट नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, अपोजिट एंगल ऑफ पैरेललोग्राम लिखोगे तो भी चलेगा। तो एंगल ए और सी, बट वैल्यू तो फिर पुट आउट करो, तो ए का वैल्यू कितना है वन थर्टी टू, तो सी का भी वन थर्टी टू, बी का कितना है फोर्टी एट, तो डी का भी forty eight. That's your answer guys, that's your answer. C और डी निकल गया, तो A complete, C complete, D complete, mission accomplished, complete. तो पूरा कंप्लीट हो गया ना। डायग्राम आपको पता होना चाहिए, बाकी तो बस एकदम इजी है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है, कुछ नहीं समझो तो रिवाइंड करके देखो, आपको समझ में आएगा। मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, एक बार चेक कर लो, इस तरह से हमने पूरा सॉल्व किया है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये हम लोगों ने कौन सा क्वेश्चन किया, सेकंड किया, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड करते हैं। बड़ा मजा आ रहा है कि नहीं बताइए, मजा आ रहा है कि नहीं? तो जैसे मैंने बोला था ज्योमेट्री एकदम ईजी है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। पैरामीटर पैरेललोग्राम क्वेश्चन कोई भी हो, स्टेप पहला वही रहेगा। अमित सर ने क्या बोला, डायग्राम बनाओ तो बनाओ, कहीं से भी लेके आओ बट बनाओ। पैरेललोग्राम नाम नहीं दिया ना सर, नाम नहीं दिया तो क्या करेंगे? अरे अपने मन से ले लो नाम, पी क्यू आर एस। जब कोई नामकरण करने वाला ना हो तो खुद नामकरण कर लेना चाहिए। और ये मैं <laughs> टेढ़ा मेढ़ा बना रहा हूँ, आप पेंसिल स्केल का प्रॉपर यूज करके बनाना। पी क्यू आर एस। अब क्या बोल रहा है, perimeter of a parallelogram. Perimeter of parallelogram, perimeter का मतलब क्या होता है सर? पैरामीटर क्या होता है? पैरामीटर मतलब sum of all sides, all side का सम, सम बोले तो ऐड।
of parallelogram is 150, okay, मतलब ये नापो यहाँ से पूरा 150 आएगा। One of its side is greater than another side में 20 सेंटीमीटर, मतलब अगर एक साइड है फॉर एग्जांपल एक्स है तो दूसरा साइड उससे 25 प्लस होगा, मतलब किससे 25 प्लस होगा, एक्स से। ये कहाँ से लाए सर? <laughs> तो ऐसा ही करना है आपको, पहले साइड को एक्स अज्यूम करना है क्योंकि उसका वैल्यू मालूम नहीं पड़ा है, और दूसरा को क्या बोल रहा है 25 ज़्यादा है तो दूसरे को 25 प्लस कर दो, plus 25। Find the length of all side, सब साइड निकालना है, तो क्या फाइंड आउट करना है देख लेते हैं। टू फाइंड, टू फाइंड में लेवल डिसाइड कर लेते हैं। पहला वैल्यू क्या करना है, एक्स को वैल्यू फाइंड आउट करना है, फिर P Q Q R R S R S P S, ये सब निकालना है। That's your game. तो सॉल्यूशन चालू करते गाइस, चालू करते हैं ज्योमेट्री का नाम लेके। पहला लाइन क्या होगा, पहला लाइन ये होगा कि ये जो डायग्राम है वो क्या है, इस पैरेललोग्राम। तो हमेशा याद रखना पहला लाइन आपका यही होना चाहिए। ओके, सब प्रॉपरली चल रहा है, प्रॉपरली हो रहा है, या वेरी गुड। अब यहाँ पर याद रखिए कि ये पैरेललोग्राम जो मैंने बनाया है इसका नामकरण क्या सब मैंने किया है ना, क्वेश्चन में तो नहीं दिया था नाम वगैरह नहीं दिया था, तो यहाँ पर इसके आगे एक वर्ड लगा देंगे लेट, बराबर। दूसरी बात इसमें ये बोली गई थी कि one of the side is greater than, तो लिख देते हैं एंड, एंड साइड, कौन सी साइड को हम लोग ने पी क्यू को, पी क्यू इज एक्स, तो हम लोग ने यहाँ पर जो डायग्राम में लिखा था वो यहाँ पर लिखा है। हाँ मैं आपको बताना भूल गया कि सॉल्व कैसे करेंगे। डायग्राम आपके सामने बहुत सिंपल है, बड़ा मजा आएगा। पी क्यू एक्स है, ये एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव, तो अपोजिट साइड तो कॉन्ग्रेंट होते हैं ना, तो ये एक्स तो ये कितना होगा, ये भी एक्स होगा। मैं यहाँ पर एक लाइन खींच देता हूँ ताकि आपको डाउट ना हो कि भाई डायग्राम किधर है और स्टेटमेंट किधर है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग पर्पस। तो देखिए ये एक्स तो ये भी एक्स, ये एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव तो ये कितना, ये भी एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव। कैसे? अरे भाई बहुत सिंपल है, opposite side of parallelogram is congruent. Okay, अब सर वैल्यू कैसे निकलेगा सर? बहुत सिंपल है, सबका ऐड करो, सबका ऐड करो 150 आएगा। यहाँ पर दिया ना पैरामीटर ऑफ पैरेललोग्राम इज 150, तो ऑल ऐड करनी इज इक्वल टू 150। इसको जब ये इक्वेशन बन जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आएगी, x की वैल्यू जो आएगी वो चारों में वैल्यू पुट कर दो तो उसका आंसर निकल जाएगा, बस बात खत्म। वही निकालना है ना, और कुछ निकालना है क्या? नहीं। तो जैसा मैंने डिस्कस किया वही हम लोग करेंगे। क्या करेंगे सर? अरे ऐड करो, और क्या करोगे? P Q plus Q R plus R S plus P S is equal to 150। ये कहाँ से आया? अरे कहाँ से आया? अरे गिवन है ना रे बाबा, रीजन में सिर्फ गिवन लिखना है और कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि उन्होंने खुद ने बोला है पैरामीटर ऑफ पैरेललोग्राम इज 150, वही तो हम लोगों ने किया, और क्या किया है बस। उसके बाद उसकी वैल्यू पुटअप करो, पी क्यू कितना है एक्स से, क्यू आर कितना है x plus twenty five plus R S कितना है, आर एस कितना है एक्स है, आर एस भी एक्स है, प्लस पी एस कितना है x plus twenty five is equal to one eight one one fifty, sorry अब यहाँ पर कुछ बात हो जाती है, रीजन लिखना है। रीजन क्या लिखना है आपको? पहली बात कि अपोजिट साइड ऑफ पैरेललोग्राम, जिसके वजह से क्या होगा, जिसके वजह से ये होगा कि पी क्यू जो है वो इक्वल हो जाएगा किसके, आर एस के, और क्यू आर किसके इक्वल हो जाएगा, पी एस के। तो जो डायग्राम में है, जो रीजन हम लोग यूज कर रहे हैं उसी चीज को लिखा है और कुछ नहीं लिखा है। फिर क्या, फिर ऐड करो ना नंबर का नंबर के साथ। ओके, ये मैं प्रॉपरली लिख देता हूँ, क्या मिस्टेक या कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ओके, तो x one two three four, four x, twenty five one, twenty five two, fifty, पच्चीस रुपया, पच्चीस रुपया, पचास रुपया। अब जिसको वैल्यू फाइंड आउट करना है उसको अकेला करो, तो four x is equal to fifty plus है, उधर क्या तो माइनस हो जाएगा, वन फिफ्टी माइनस फिफ्टी, तो कितना आएगा, हंड्रेड आएगा। तो four x is equal to what, hundred. अब फोर एक्स हंड्रेड है तो एक्स कितना हो जाएगा, hundred upon four, that is how much, twenty five, that is how much, twenty five. उसको मैं प्रॉपरली लिख देता हूँ गाइस। तो अभी तक एकदम सब क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है। Level one complete. Level one क्या था, एक्स फाइंड आउट करना है, बाकी वैल्यू तो बहुत इजी हो गया ना। कैसे, एस से, देखो वो वाला कॉपी करेंगे हम लोग, ये वाला इधर कॉपी करेंगे। P Q is equal to कितना है रे बाबा, आर एस है, और उसकी वैल्यू कितनी है, एक्स। ओके ओके ओके, दूसरा पकड़ो, दूसरा क्या है, क्यू आर। क्यू आर जो है वो कितना इक्वल है, किसके इक्वल है, पी एस के, उसकी वैल्यू कितनी है, x plus twenty five. Okay okay okay, sir answer निकालना है सर, ये क्या एक्स एक्स खेल रहे हो आप, तो बहुत सिंपल है रे बाबा, ये एक्स का वैल्यू डाल दो, एक्स ट्वेंटी फाइव था तो यहाँ पर कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव। सेंटीमीटर वगैरह कुछ दिया क्या, हाँ दिया है, सेंटीमीटर में दिया है, तो आप सेंटीमीटर में लिखोगे। यहाँ पर ट्वेंटी एक्स के जगह पे क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव, तो twenty five twenty five fifty, तो फिफ्टी सेंटीमीटर। तो सर काम खत्म क्या? अरे बिल्कुल काम बिल्कुल खत्म। ये देखो पी क्यू और आर एस दोनों इक्वल है और दोनों की वैल्यू ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव है। क्यू और पी एस दोनों की वैल्यू सेम है, कितनी है, फिफ्टी है। समझ में आया क्या कुछ? तो आंसर हो गया ये लेवल वन लेवल टू अकॉम्प्लिश खत्म। तो ये एक्स का वैल्यू खत्म और ये सबका वैल्यू निकाल लिया। ये निकालना था ना, और कुछ निकालना है क्या भाई क्वेश्चन बाबू, कुछ निकालना है नहीं, तो सबकी वैल्यू आ गई गाइस। ओके, क्रॉस चेक कर भी आप सकते हो, जो भी वैल्यू आई ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी आई बराबर, तो ये ट्वेंटी फाइव ये फिफ्टी है, तो twenty five plus fifty seventy five plus twenty five hundred plus fifty one fifty, इधर कितना है 150 ना, तो करेक्ट हो गया ना। इस तरह से आप क्रॉस चेक कर सकते हो कि आपने करेक्ट किया कि नहीं। तो ये थर्ड सम था, थर्ड सम हम लोगों ने कर लिया कंप्लीट। ओके, एक बार देख लेते हैं, एक बार स्क्रॉल कर रहा हूँ मैं, देख लो। याद रखो डायग्राम, डायग्राम मैटर करता है। डायग्राम एक बार अच्छे से समझ गए आप, बस बाकी सब खत्म। डायग्राम आपको बताया क्या करना है, और ये बिल्कुल ऐसे है जो आप समझ रहे हो डायग्राम में वही चीज को आपको लिखना है, बस हर एक स्टेप का रीजन दो, बस दैट्स योर ज्योमेट्री। बहुत ईजी होता है ज्योमेट्री, फालतू में अफवाह उड़ा के रखे कि ज्योमेट्री हार्ड होता है, ऐसा अफवाह नहीं उड़ाने का। उनको बोलो कि भाई तुम जाओ लेक्चर देखो अमित सर का, तब तुमको समझेगा, बहुत ईजी है। बस ये भी एकदम ईजी है, स्टेटमेंट देख के डरने का नहीं, बिल्कुल डरने का नहीं, डायग्राम बताने का है बस। डायग्राम बना लिया ना, आधा काम उधर ही खत्म, फिफ्टी परसेंट वर्क डन। ये the ratio of measure of two adjacent angle of parallelogram is 120। Parallelogram बनाने का है बस, और क्या करना है, बस पैरेललोग्राम बना। अभी नाम दे दो, नाम कुछ भी दे सकते हैं, X Y Z W. Guys कैसा नाम है, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, इसलिए मैं रफली बना देता हूँ फटाफट। आप प्रॉपरली स्केल पेंसिल का यूज करो, टीचर मार्क्स कट कर देगी ना इसके लिए। उसके बाद क्या बोला है वो, रेशियो ऑफ, रेशियो मतलब क्या होता है, dash upon dash, measure of two adjacent angle. Adjacent क्या है रे बाबा, एडजेसेंट कौन है, बाजू वाला, पड़ोसी, हाँ पड़ोसी। Angle of a parallelogram is one is to two, पड़ोसी मतलब क्या, मतलब ये कि अगर ये वन है, अगर ये वन है तो इसका पड़ोसी एंगल जो रहेगा वो टू रहेगा। सर ऊपर वाला भी तो पड़ोसी, हाँ वो भी टू ही रहेगा ना भाई, वो भी टू ही रहेगा, क्यों, पड़ोसी है ना, पड़ोसी है, एडजेसेंट एंगल। तो ये बस मैं ये क्या कर रहा हूँ, इसकी वैल्यू आपको पता है क्या, इसकी वैल्यू पता है, इसकी वैल्यू पता होगी, इसको डबल कर देंगे, गेम खत्म, आंसर आ गया। नहीं पता है कोई बात नहीं, जिसका कोई नहीं होता है उसका ऊपर वाला होता है। वैसे ही मैथ्स में भी जिसका कोई नहीं होता है उसका एक्स होता है, इसको हम लोग एक्स अज्यूम करेंगे। ये एक्स तो इधर भी एक्स आएगा और इधर भी एक्स आएगा, और किसके अपोजिट वाला है ये, ये भी एक्स ही आएगा ना, क्यों, अपोजिट एंगल भाई भाई कॉन्ग्रेंट, दैट्स वाई. ओके, और ये भी देखो कॉन्ग्रेंट हो गया ना, तो बस तुम्हारा काम खत्म भाई, तुम ज्यादा देर तक टिकने वाले नहीं हो। मुझे मालूम पड़ गया स्टेज क्या है। पहला स्टेज है भाई एक्स का वैल्यू निकालना है बस, दूसरे स्टेज में बाकी सबके एंगल वैल्यू डाल दूंगा, काम खत्म। इधर क्या बोला है, find the measure of all angle of the parallelogram. Sir but last time जब उन्होंने पैरामीटर वाला किया था तो पैरामीटर का तो आंसर गिवन था 150, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने सॉल्व किया तो एक्स का वैल्यू आ गया, बाद में हम लोगों ने पुट कर दिया, काम खत्म। इधर तो वैल्यू ही नहीं दिया है, क्या करोगे सर, दिमाग यूज करेंगे हम लोग, अपने पास है ना, क्या है ये, क्या है ये, चार साइड वाला क्वाड्रिलेटरल है, और कोई भी चार साइड वाला क्वाड्रिलेटरल जो होता है, चार साइड वाला क्वाड्रिलेटरल ही होता है, सॉरी, वो 360 एंगल होता है। याद आ रहा है कि नहीं? ऑल एंगल्स जब हम लोग ऐड करते हैं क्वाड्रिलेटरल का, दैट इज 360। तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, बट आपको पता है कि भाई सबको ऐड करूंगा तो कितना आएगा, 360। Reason is what, sum of all angle of quadrilateral is 360, correct.
तो बस उसके बाद क्या, उसके बाद एंगल निकालना है, angle X, angle Y, angle Z, Z, angle W, यही तो निकालना है और क्या। Find the measure of all angle. तो ये अपना दो स्टेप है। तो जो मैंने बोला वही अपने को सॉल्व करना है। तो पहला लाइन क्या लिखते हैं, पहला लाइन ये लिखते हैं कि पहली बात तो ये मैंने अपने मन से लिया है। क्या मन से लिया है, एक क्वाड्रिलेटरल, तो लिखेंगे लेट क्वाड्रिलेटरल, अपने मन से नाम दिया मैंने, वो भी नाम अपने मन से लिखूंगा मैं, X Y W dash Z W is a parallelogram, is which gram, is parallelogram लिख दिया। उसके बाद, उसके बाद क्या करना है अपने को, उसके बाद क्या करना है, बहुत सिंपल सर, सबको ऐड करो, ऐड करना है, हाँ ऐड करना है। उसके पहले एक और चीज करना है, मैं बता देता हूँ। एंगल एक्स जो रहेगा, एंगल एक्स वो इक्वल होगा एंगल जेड के। और यहाँ पर एक और चीज हम लोग कर रहे हैं ना, यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक्स की वैल्यू एक्स ले रहे हैं, तो यहाँ पर एक और चीज लिखेंगे, यहाँ पर लेट लिख देंगे, let let x is equal to z equal to x, okay. पहली बार, और दूसरा ये दोनों इक्वल कैसे हुआ, तो यहाँ पर लिखेंगे रीजन में opposite angle, opposite angle of parallelogram. क्यों? क्योंकि अपोजिट एंगल कभी भी पैरेलल होते हैं, सॉरी कॉन्ग्रेंट होते हैं। तो एक्स और जेड सेम है, और एक्स का वैल्यू एक्स लिया मैंने तो जेड का वैल्यू भी एक्स होगा, स्मॉल एक्स है। और वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा फिर, वाई का वैल्यू किससे कॉन्ग्रेंट होगा, वाई का सामने वाला कौन है, वाई का सामने वाला कौन है, W. Just a second guys, sorry, Y और डब्ल्यू उन्होंने कितना लिया है, वाई डब्ल्यू एक्स लिया है, वाई डब्ल्यू एक्स लिया है और ये टू एक्स लिया है, सॉरी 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 हाँ गाइस, यहाँ पर उन्होंने जो डायग्राम लिया वही लेना है। एक्स में टू एक्स लिया तो जेड भी टू एक्स होगा, opposite opposite angle of congruent. यहाँ पर एक्स लिया तो ये भी एक्स होगा, यहाँ पर मैंने वन एक्स लिया है, एक्स का कुछ भी नहीं रहता तो क्या होता है, वन होता है, तो that is the same only. तो ये मैंने किया। अब क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या बोला था मैंने, क्या डिसाइड किया था, x plus angle Y plus angle Z plus angle W, ये क्या होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। किसने बोला था, सिंपल है ना भाई, रीजन क्या है, sum of all angles of quadrilateral is 360 degree. बचपन से सीखा है, कैसे भूल जाएंगे। तो दैट्स द रीजन। अब उसकी वैल्यू डालो, उसकी वैल्यू डालो, x कितना है टू एक्स, वाई कितना है x, z कितना है टू एक्स, w कितना है x is equal to three sixty. Okay, अब ऐड करेंगे two x plus x, three x, three x plus two x, five x, five x plus x, six x, तो six x is equal to three sixty, correct. अब x क्या हो जाएगा, थ्री सिक्सटी अपॉन Three sixty upon six, cut करेंगे तो कितना आएगा आंसर, सिक्सटी आएगा। कट कैसे करते हैं सर? अरे मैं बता रहा हूँ ना आपको, मैं आपको सब बताऊंगा। ये रफ वर्क है, मेरे पास जगह नहीं है उधर, इसके लिए मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। थ्री सिक्सटी अपॉन कितना है सिक्स, देखिए यहाँ पर सिक्स वन या सिक्स, सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, और ये जीरो इधर आएगा। ओके, तो ये वैल्यू आ गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई। फर्स्ट स्टेप अपना हो गया। दूसरा स्टेप क्या बोलता है, सबकी वैल्यू डालनी है बस। तो ये देखो ये वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, ये भाई रुक जा, ये वाला पार्ट उठा के लिखना है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग एंगल एक्स, सॉरी कैपिटल है ना, कैपिटल लेना, is equal to angle Z is equal to two X. दूसरा angle Y is equal to angle W is equal to angle X. Sir value निकालना है सर, क्या एक्स एक्स कर रहे हो? अरे बाबा एक्स का वैल्यू आया ना, इसको डाल दो इधर, टू एक्स के पे सिक्सटी, टू सिक्सटी जा वन ट्वेंटी, और एक्स का वैल्यू इधर ऐसे ही रहेगा सिक्सटी, तो आ गया वैल्यू, आ गया वैल्यू आ गया। That's your final answer guys. तो आपका फाइनल आंसर आ चुका है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना था, तो लेवल वो हो गया, ये भी लेवल हो गया, ये भी लेवल हो गया। तो कैसे उन्होंने किया देख लो, डायग्राम एक बार बनाया तो बाकी सब बहुत सिंपल है। मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, एक बार आपको देख लो, कॉपी कर लो, समझ जाओ। कॉपी कर सकते हैं आप, पॉज करके भी कॉपी कर सकते हैं। तो ये अपना फाइनल आंसर था। तो I think ये चारों सम हम लोगों ने कर लिया, ये चौथा सम था। ओके, ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे। तो ये फोर्थ सम, ये थर्ड सम, ये सेकंड सम और ये फर्स्ट सम, चारों हो गए। ओके, तो चारों सम हो गए गाइस, 5.1 का फोर सम हो गया। बाकी के सम हम लोग नेक्स्ट वीडियो में लेने वाले हैं। ओके, आप नेक्स्ट वीडियो आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में आके। Thank you so much guys for watching this video, और आपको बड़ा मजा आया, ज्योमेट्री कितना ईजी है आपको ये समझ में आया। ओके, तो ऐसे आप कोई भी सम, ये देखिए ये मैं सम जो सिखा रहा हूँ मैं इस तरीके से सिखा रहा हूँ कि आपको लॉजिक समझना चाहिए। ओके, स्टेप्स क्या होते हैं वो समझने चाहिए। ओके, ये जो ज्योमेट्री के स्टेप्स होते हैं जरूरी नहीं होता है कि आपने जो सर टीचर ने सिखाया वही होना चाहिए या बुक में जैसे दिया है वही होना चाहिए। आप अपने मन से स्टेप बना सकते हो, लिख सकते हो, वो स्टेप वैलिड होता है और आप उसे लागू कर सकते हो। ओके, तो आपको बस डायग्राम प्रॉपरली बनाना है, डायग्राम में सॉल्व करो, दिमाग लगाओ, रफ प्लान बनाओ, उसको एग्जीक्यूट करो। ओके, फिर ये बहुत इजी लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मजा आएगा। ओके, जो भी सम आपको नहीं समझ रहे एक बार वापस रिवाइंड करके देखो, आपको जरूर समझेगा। बिना देखे आप ट्राई करोगे तो भी आएगा। तो मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस ऐसा है या टीचिंग का वे ऐसा है कि आपको लॉजिक समझाना है, ना कि सम। एक बार लॉजिक समझ गया तो सम कैसा भी होने दो, you will do it definitely. Okay, तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय। और अच्छे तरीके से सॉल्व करना, और आपको जैसे मान लो मैं चैनल सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक करें, कमेंट करें, मैक्सिमम स्टूडेंट तक शेयर करें, बिकॉज इस चैनल पे आते हैं क्लास सिक्स से लेकर क्लास टेन तक का math each and every practice set के क्वेश्चन। चलिए गाइस मिलते हैं, बाय बाय।